महानगर में भारी बारिस के कारण होने वाले जल जमाव तथा उसकी निकासी के लिए नगर निगम पूरी तरह से सतर्क है जिसके संबंध में नगर आयोक अंजनी कुमार सिंग ने बताये कि बरसाथ के पानी के निकासी के लिए निगम द्वारा हरबर बंधा पर 11 रेगुलेटर लगाए गए हैं इसके अलावा एक रेगुलेटर पर 6 पंप लगे हुए हैं जब कभी भी जल का अस्तर शहर की तरफ कम और नदी की तरफ जादा हो जाता है तो रेगुलेटर का गेट बंद कर दिया जाता है जिससे नदी का पानी शहर में ना आने पाए और जो शहर में बारिश का पानी जमा हो जाता है उसको पंप के जर्ये नदियों में गिराया जाता है सभी रेगुलेटर पर जेई की ड्यूटी लगी हुई है जेई मौके पर रहकर देख कर या डिसाइड करते हैं कि कितने पंप चलाने की और शक्ता है नगर आयुक अंजिनी कुमार सिंग ने कि नगर निगम का लक्ष है कि इस शहर में बारिस का पानी जमा ना होने पाए और अगर किसी तरह बारिश के कारण जमा होता है तो उसे पंप के जरी निकाल कर सहरवासियों को जल जमाऊ से निजात दिलाएंगे नगर आयुक ने बताया कि इसी के साथ शहर में साफ सफाई के लिए 10 जुलाई से 12 जुलाई तक 3 दिनों के लिए विशेस अभियान चलाया गया था इन दिनों में शहर में जो कूड़ा जमाह था उसको साफ करवाया गया और शहर को सेनेटाइज किया गया महानगर में जेई और एंसेफिलाईटेस की खत्रे को देखते हुए हम लोग विशेस ध्यान दे रहे हैं नगर आयुक ने बताया कि 3 सालों में एंसेफिलाईटेस मरीजों में काफी कमी आई है और कोशिश यही रहेगी कि एंसेफिलाईटेस जड़ से समाप्त हो सके इस संबंद में गोरकपूर नियों से बात करते हुए नगर आयुक अंजिनी कुमास सिंग ने कहा ताकि गुत्वा करशन के कारण जल नदी से शहर में ना आने लगे और फिर शहर का जो जल इकठा हुआ है वारिश का उसको हम पंप आउट करते हैं वहां रिगुलेटर पर लगातार अपने जेईज की डूटी लगा रखी है यही मौके पे रहकर यह तै करता है कि कितने पंप चलाने की आउशकता है तो दुशार पंप चलाता है हमारा उद्देश यह है और संकल भी है कि शहर में हम बर्षा का पानी इकठा नहीं होने देंगे और यदि तेज बारी की कारण इकठा होता है तो उसे नियूनतम संभव समय में पॉंप आउट करके शहर को शहरवासियों को जल जमाओं से मुख्य बिलाएगा साफ सफाई के लिए अभी तीन दिन विशेश अभियान चला था दस ग्यारा और बारा जुलाई को और इस अभीयान में शहर में एकठे तमाम अस्थनों पर जो कुड़ा एकठा था उसको साफ कराया गया फॉगिंग कराई गई एंटी लारवा च्रकाव कराया गया ये सफाई का कार विशेश कर बारिश के मौसम में हम अभीयान के तोर पर लगातार करते रहेंगे आप जानते हैं कि जेई और एईएस के दिश्टी से गोरफपुर जनपर और गोरफपुर महानगर संवेदन शील्ड छिट रहे है हम लोगों ने पिछले पांच साल के केसे की मैपिंग कर ली है कि कहां कहां जेई और एईएस के केस ज़्यादा आये थे उन सलों पर विशेश जान देते हुए हम लोग ये प्रयास कर रहे हैं कि इस बार जेई और एईएस का प्रपुर महानगर निवासियों को न हो खुशी की बात यह है कि पिछले तीन वर्सों में लगाता इन केसे में कमी आई है जेई एईएस के प्रप्रा काफी कम हो गये हैं कोशिश ही रहेगी कि इस वर्स और कम हो तो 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 इसमें कमी आती है